अगर आप किसी को चाहते हैं तो ये ज़रूरी है कि उसे पता चलने दिया जाए, मगर यदि आप वह छोटा सा वाक्य बोलने में शर्माते या घबराते हैं, तब चिंता मत करिए। ऐसे अनेक तरीके हैं जिनसे आप उस बात को कहने की हिम्मत आने तक अपने कृत्यों से, शब्दों से और व्यवहार से किसी लड़की को दिखा सकते हैं कि आप उसका कितना ध्यान रखते हैं। किसी लड़की को यह दिखाने के लिए कि आप उससे प्यार करते हैं, यहाँ पर कुछ बढ़िया सुझाव दिए गए हैं। उसे फूल भेजें या गिफ्ट करें। हालाँकि यह तरीका थोड़ा घिसापिटा और पुराना लग सकता है, मगर लव यू कहने के लिए फूलों के बुके से अच्छा कुछ भी और नहीं है, है मगर इसमें भी आपको थोड़ा प्रयास करना होगा। बाजार में सस्ते दामों पर मिलने वाला कोई भी बुके मत उठा लीजिए। थोड़ा प्रयास कर उसके परिवार या मित्रों की मदद से पता करिए कि उसे कौन से फूल पसंद हैं और उन्हीं फूलों को उसके घर पर भिजवाइए। कुछ और रोमानियत जोड़ने के लिए आप उन फूलों के साथ एक रोमांटिक नोट लगा सकते हैं। बस कुछ छोटा सा, जैसे कि खूबसूरत फूल एक खूबसूरत लड़की के लिए, या कुछ थोड़ा लंबा, किसी रोमांटिक कविता, शायरी या गीत का हिस्सा। अगर पैसे कम है तो चिंता मत करिए, ज्यादा महँगे फूल ही खरीदने की आवश्यकता नहीं है। है सच तो यह है कि एक लाल गुलाब या कोई भी ताज़े फूलों का एक गुलदस्ता किसी बढ़िया बने हुए गुलदस्ते से कहीं अधिक रोमांटिक लग सकता है। उसका फेवरेट खाना तैयार करिए, किसी ऐसी चीज़ में समय और प्रयास लगाकर जो उसे पसंद हो, जैसे उसके लिए उसकी पसंद का खाना बनाकर। आप उस लड़की को यह बता सकते हैं कि आप उसे प्यार करते हैं। अगर आप उससे काफ़ी समय से मिलजुल रहे हैं, तब तो आपको उसकी पसंद के बारे में जानकारी होनी चाहिए। किसी ऐसे जटिल व्यंजन को बनाने के चक्कर में मत पड़िए जो कि आपने पहले कभी ना बनाया हो। टेबल को सजाकर, कुछ मोमबत्तियां जलाकर और बैकग्राउंड में मधुर म्यूजिक लगाकर खाने को कुछ और रुमानी बना दीजिए। उसकी प्रशंसा करिए। यह तो आसान है, यदि आपको सचमुच में उस लड़की से प्यार है तो उसके बारे में जो 101 चीज़ें आपको पसंद हैं, उनकी प्रशंसा करने में आपको कुछ समस्या नहीं होगी। आप उसके रंग रूप की प्रशंसा कर सकते हैं, चाहे उसको स्वयं उन चीज़ों पर गर्व न भी हो, जैसे उसके काले घने लंबे बाल, बड़ी बड़ी आंखें या ऐसी कोई चीज़ जिसके बारे में उसको ये विचार कुछ विशेष परिस्थितियों में बड़े काम के होते हैं। सरप्राइज सीधा सादा भी हो सकता है, जैसे कि जिस दिन वह दुखी हो तब आप उसके घर आइसक्रीम का डिब्बा और उसके मनपसंद डीवीडी लेकर पहुंच जाए, या जब उसको बिल्कुल भी आशा न हो तब उसके पर्स या तकिए के नीचे एक छोटा सा नोट छोड़ दीजिए।
उसको बताइए कि आप उसे कितना प्यार करते हैं। यदि आप सचमुच में इस लड़की से प्यार करते हैं, तब उसे दिखाने का सबसे आसान, सीधा सादा तरीका तो यह है कि आप उसे बता दें, इसके बारे में बहुत बातें बनाने की या हवाई जहाज़ से लटकने वाला, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, बैनर बनाने की आवश्यकता नहीं है। आपको चाहिए कि जब भी आप दोनों को एकांत मिले, गंभीरता और ईमानदारी से ये शब्द दोहरा दें। यदि आपको बिल्कुल वही शब्द आई लव you कहने में हिचकिचाहट होती हो तब उस जैसा कुछ कहने का प्रयास करिए, जैसे कि मुझे लगता है कि मुझे तुम्हारे साथ समय बिताना अच्छा लगता है, या कुछ और रोमांटिक बात जैसे कि तुमने मेरा दिल चुरा लिया है, उसे समझ में आ जाएगा। यदि आप पहली बार ऐसा कह रहे हों तो यदि वह इसी बात को तुरंत न भी दोहराएँ तो निराश मत हो जाइए सन।